आरंब में परमेश्वर ने संपून स्रिष्टी की रचना की उन्होंने आकाश, प्रित्वी और उसमें जो कुछ है उसे रचा जब हम देखते हैं कि परमेश्वर में क्या-क्या रचा है तो हम आश्चरे चकित रह जाती है जो कुछ परमेश्वर में रचा वो सब अच्छा था हर वस्तून की महानता, भलाई और सामर्थे को प्रकट करती है परमेश्वर ने विभन प्रकार के पेड़ पौधे, जन्तु और पशुपक्षी बनाए तब उन्होंने मिट्टी लेकर पहले मनुष्य को बनाया और उसके नथुनों में जीवन भूंका पहला मनुष्य आदम कहलाया तब परमेश्वर ने आदम की पसली निकाली और उससे स्त्री को आदम की पतनी और साथी होने के लिए रचा उसे हवा नाम दिया गया परमेश्वर ने अपने स्वरूप में स्त्री और पुरुष रचा इसलिए वह उनके साथ मिल जुलकर रहने का आनंद उठाते वो बगीचे में आनंद से उनकी उपस्थिती में रहते थे जो परमेश्वर ने उनके लिए रचा था बगीचे को अधन की वाटिका कहा गया वहां कोई पीडा या मृत्यू नहीं थी परमेश्वर ने आदम से कहा तुम हर एक पेड़ का फल खा सकते हो केवल एक को छोड़ कर अगर उसका फल खाओगे तो तुम निश्चे ही मर जाओगे परन्तु एक दिन शैतान जो दुष्ट आत्माओं का प्रधान है उसने हवा को परिच्छा में डालने की कोशिश की उसने फल तोड़ा और कुछ खाया और उसने अपने पती को भी खिलाया उस सीक्षण परमेश्वर के साथ उनका संबंध तूट गया क्यूंके परमेश्वर पवित्र है और उनकी आग्या तोड़ने वाले उनकी उपस्तिती में नहीं रह सकते परमेश्वर ने आदम और हवा को अधन की वाटिका से बाहर कर दिया उन्होंने परमेश्वर की आग्या को नहीं माना इसलिए उन्हें लज्जित होना पड़ा उसके परिणाम स्वरूप आदम, हवा और उनका सारा वंश, दुख और मृत्यू के भागिदार हुए लेकिन परमेश्वर बहुत दयालू है उन्होंने मनुष्य से प्रेम करना नहीं छोड़ा उन्होंने मनुष्य को फिर से अपनी संगती में लाने का रास्ता पहले से ही तैयार कर लिया था पवित्र शास्त्र में परमेश्वर ने अपनी इस योजना को प्रकट किया जिसके द्वारा वे मनुष्य को उस दंड से जिसके वे लायक हैं बचाएंगे और उनके पाप और लच्चा को दूर करके अपनी संगती में वापस लाएंगे भविश्य वक्ता अबराहम पर उन्होंने अपनी इस योजना का एक भाग प्रकट किया अबराहम ने परमेश्वर पर विश्वास किया और उनका आधर किया परमेश्वर ने उसे आशिष देने की प्रतिक्या की और कहा कि उसके द्वारा वो सब राष्टों के लोगों को आशिष देंगे परमेश्वर ने उससे प्रतिक्या की कि वे उसके वंच को सागर तटकी रेत के कणों और आकाश के तारों के समान कर देंगे अबराहम ने परमेश्वर पर विश्वास किया और परमेश्वर ने उसके इस विश्वास के कारण उसे धर्मी ठहराया और लोगों ने उसे परमेश्वर का मित्र माना एक दिन परमेश्वर ने अबरहम की परिक्षा ली कि वो उन पर विश्वास करता है या नहीं और उनकी आग्याओं को मानता है या नहीं परमेश्वर ने उससे अपने बेटे की बली देने को कहा अबरहम जानता था कि इस एक पुत्र के द्वारा परमेश्वर ने वादा किया है कि वो उसे बहुत बड़ा वंच देंगे फिर भी उसने परमेश्वर पर विश्वास किया और उनकी आग्या मानी इसलिए अपने बेटे को परमेश्वर के लिए बली चड़ाने की तैयारी कर ली अबराहम ने अपना खंजर उठाया लेकिन तभी परमेश्वर ने कहा अबराहम बालक को नुकसान ना पहुचा मैं जानता हूँ तु मेरा भै मानता है और मेरी आग्याओं को मानने के लिए तैयार है तब अबराहम ने अपने पास एक मेंढ़ा देखा जो अपने सीन से ज़ाडियों में फसा हुआ था अबराहम ने उस मेंढ़े को लिया जो परमेश्वर ने दिया था और परमेश्वर के लिए उससे अपने पुत्र के बदले बली चड़ाया जब परमेश्वर ने अबरहम की बेटे की जगे मेंधा उपलब्द कराया उन्होंने लोगों के लिए अपने महान प्रेम को प्रकट किया उनका प्रेम उस अच्छे पिता के प्रेम जैसा है जो अपने पुत्र से प्रेम रखते हैं इस घटना के द्वारा परमेश्वर ने ये प्रकट किया कि वे मनुश्यों के बदले एक बली उपलब्द कराएंगे। बहुत समय पहले परमेश्वर ने भविश्य वक्ताओं पर ये प्रकट किया कि वे एक पाप रहित व्यक्ति को आदम के वन्शजों के बदले मरने के लिए भेजेंगे और उनके पाप और लच्चा को दूर करेंगे। एक महान बलिदान के द्वारा वे उनके लिए जो उन पर विश्वास करेंगे एक मार्ग तयार करेंगे कि वे परमेश्वर के साथ हमेशा के लिए मेल मिलाब से रह सकें। भविश्य वक्ताओं ने इस व्यक्ति को मसीह कहा. उन्होंने कहा कि परमेश्वर मसीह को अपने लोगों को बचाने के लिए भेजेंगे और वे उनके राजा होंगे और परमेश्वर के नाम से हमेशा उन पर राज्य करेंगे. उनके आने से कई सौ साल पहले भविश्य वक्ताओं ने बताया कि मसीह क्या क्या करेंगे और उनके साथ क्या होगा. भविश्य वक्ता दाउद ने कहा कि परमेश्वर मसीह के बारे में ये घोशना करेंगे कि तू मेरा पुत्र है. यशाया भविश्य वक्ता ने कहा कि एक कुमारी गर्भवती होंगी और एक पुत्र उत्पन होंगे उनका वो पुत्र परमेश्वर का आनंत वचन होगा जिसे परमेश्वर ने कुमारी के गर्भ से मनुश्य की रूप में संसार के सम्मुख प्रकट करने के लिए भेजा भविश्य वक्ताओं ने ये भी लिखा कि मसी का जन्म बैतलहम में होगा उन्होंने भविश्य वानी की कि वो येरुशलाम में उनके राजा के रूप में प्रविश करेंगे उन्होंने ये भी लिखा कि तीस चांदी के टुकड़ों के बदले उनका एक नस्दी की मित्र उन्हें धोका देगा भविश्य वक्ताओं ने कहा कि मसी अपनी जीवन का बलिदान करेंगे लेकिन परमेश्वर तीसरे दिन उन्हें मृतिकों से जीवित कर देंगे भविश्य वक्ताओं ने मसी को मनुश्य का पुत्र कहा और बताया कि वे दुबारा आएंगे बादलों पर और परमेश्वर की उपस्थिती में प्रवेश करेंगे और परमेश्वर उन्हें सब लोगों और राष्टों के उपर हमेशा के लिए अधिकार देंगे 2000 वर्ष पहले एक ऐसे ही व्यक्ति संसार में रहते थे जिनका नाम यीशू था क्या यीशू का जीवन उन सब बातों को जो भविश्य वक्ताओं ने मसी के बारे में कहीं पूरा करता है ये फिल्म ये बताती है कि यीशू कौन है और उन्होंने क्या कहा और क्या किया जैसा धर्म शास्त्र में लिखा है इस फिल्म में कलाकार ने यीशु का पात्र निभाया है वैसे तो कोई भी इस कारे के योग्य नहीं लेकिन इस फिल्म को इसलिए बनाया गया कि लोग यीशु के बारे में और उनके जीवन के बारे में जान सके और उस आशीश को जिसकी प्रतिग्या परमेश्वर ने की है प्राप्त कर सके प्रियर थियू फिलिस मैं आपको क्रमानुसार उन सभी घटनाओं के बारे में लिख रहा हूँ जो हमारे बीच घटी ताके आप हर बात के बारे में संपूर्ण सत्य को जान सके जिन दिनों अगस्तुस कैसर रोम का शासक और महान हैरोदेस यहूदिया का राजा था परमेश्वर ने नासरत शहर की एक कुवारी के पास जिब्राइल स्वर्गदूद को भेजा उस कुवारी का नाम था मरियम है भी इतना हो मरियम आप पर परमेश्वर का नुग्रह हुआ है आप गर्वती होंगी और एक पुत्र उत्पन्न होंगे और आप उनका नाम येशु रखना ये कैसे हो सकता है मैं तो कुवारी हूँ पवित्र आत्मा पर उत्रेगा इस कारणवे पवित्र बालक परम प्रधान परमेश्वर के पुत्र कहलाएंगे तधा उनके राज्य का कभी अंतना होगा मरियम यहुदिया के एक नगर अपनी चचेरी बेहन इलिशिबा के पास गई जो स्वैम अध्भुत रूप से गर्भवदी थी इलिशिबा मरियम बेहन मरियम हाँ तुम सबस्त्रियों में धन्य हो धन्य है वो बालक जो तुम जनोगी कि जैसे ही मैंने तुम्हारा प्रणाम सुना बच्चा आनन से मेरे गर्भ में उचल पड़ा मेरा प्राण प्रभो की स्तुति करता है और मेरी आत्मा मेरे उधार करता परमेश्वर में खुश हुई अपसे सब युक के लोग मुझे धन्य कहेंगे नासरत नगर के सब लोग सुनो कि कैसर अगस्तुस की आग्या से गलील और यहुदिया प्रांथ के सभी निवासियों की गिंती होगी इसलिए सभी लोगों को अपने वतन में जाकर शीक रही नाम दर्श करवाना होगा और मरियम अपने मंगेतर यूसफ के साथ नाम लिखाई के लिए यहुदिया के नगर बैतलहम गई पर बैतलहम में उन्हें ठैरने की जगे ना मिली उन्हें के विल गोशाला में ही जगे मिल सकी देश के उस भाग में कुछ चरवा है रात के समय अपनी भेडों की देख भाल कर रहे थे तब ही परमेश्वर का स्वर्गदूद प्रकट हुआ और परमेश्वर के तेज ने उन्हें घेर लिया आज के दिन दाउद के नगर में तुम्हारे लिए एक उद्धार करता जन्मे है अर्थात मसी प्रभू चरवा है शीग रही चरणी में जन्मे नवजाच शिशु को देखने चल पड़े वे उन प्रथम लोगों में गिने गए जिन्होंने कुमारी माता द्वारा उद्धार करता के जन्म का सुसमाचार फैलाया एक हफ़ते बाद जब बालक के खतने का समया आया तो उसका नाम यशु रखा गया यूसुफ और मर्यम बालक को परमेश्वर के सम्मक प्रस्तुत करने यरुशलेम ले गए आरादनाले में शिमौन नामं के एक धर्मी और भक्त पुरुष थे जिन्हें पवित्रा आत्मा स से आश्वासन मिला था कि जब तक वे बालक मसीर का दर्शन ना कर लें मृत्ति को न देखेंगे परमेश्वर अब आप अपने सेवक को अपने बचन अनुसार शांति से अपने बास बला ले मेरी आँखों ने आज आपके उद्धार को देख लिया है ये बालक परमेश्वर का चुना हुआ है तुम दोनों को आशिश मिले मूसा की विवस्थानुसार जब वे धरमिक कर्तवियों को पूरा कर चुके तो येरुशलम से वापस नासरत लोटा है जब येश्व बारा बर्श के हुए तो मर्यम और यूसुफ उन्हें फसे के पर्व के लिए येरुशलम ले गए लोटते समय उन्होंने सोचा के बालक येश्व उनके साथ है परन्तु येश्व पीछे ही छूट गए थे उन्हें ढूनने के लिए वापस शहर लोटे और तीसरे दिन येश्व को आरा नाले में धरमिक गुरूओं के साथ वारता लाप करते पाया ये किसका पुत्र है जो ऐसे प्रशन पूछता है हम नासरत से हैं हमने सोचा ये हमारे साथ ही है किरपे आप इसे ख्षमा कीजिए बालक येश्व की बातों ने सब को चकित कर दिया बेटा तुमने हमारे साथ ऐसा क्यूं किया तुम्हें ढूंते ढूंते तुम्हारे पिताजी और मैं कितने चिंतित थे आप मुझे क्यूं ढूंते थे क्या आप नहीं जानते कि मुझे परमपिता के कालियों को पूरा करना है और ये शून के साथ नासरत लाटे और परमेश्वर इवं मनुष्य के अनुग्रह में बुद्ध्य और शरीर से बढ़ने लगे समराट तिबिर्यूस के राज्ज के पंद्रहवें वर्ष में पैंतुस पिलातुस यहुद्या का शासक था और हिरोदेस गलील का राजा हन्ना और कैफा महायाजक थे रेगिस्तान में परमेश्वर का बचन यहुन्ना को प्राप्त हुआ और वे यर्दन नदी के आसपास के प्रदेशों में पापों की ख्षमा धथा पश्यताप के बप्तिसमे का प्रचार करने लगे अपने पापों से पश्यताप करो और बप्तिसमा लो तो परमेश्वर तुमारे पाप शमा करेंगे जैसे यशा या भवश्यवक्ता की पुस्तक में लिखा है वेगिस्तान में कोई पुकार रहा है कभू के लिए मार्ग तैयार करो प्रभू की यात्रा के लिए सीधा मार्ग बनाओ हर एक घाटी अवश्य भरी जाए हर एक पहाड और तीला समतल किया जाए टेड़े मेढ़े मार्ग सीधे करो और उबढ़ खाबढ़ मार्ग सपार और सारी मानव जाती परमेश्वर के उधार को देखेगी हम क्या करें हमें बताए हम क्या करें ए साप के बच्चो बताइए हम क्या करें हमें बताए हम किस मारप जाए अगर किसी के पास दो कमीजे हैं वो एक उस मनुष्य को दे जिसके पास नहीं है और जिसके पास भोजन है वो अवश्य बाटे हे गुरू हम चुंगी लेने वाले हैं हम क्या करें निर्धारित से अधिक चुंगी तुम मत लो और हमें बताएं हमें क्या करना चाहिए किसी से भी जबरन धन मत लो और न किसी पर जूठा दोश लगाओ अपनी कमाई में संतुष्ट रहो हमें बताएं क्या आप मसी हैं मैं तुम्हें पानी से बप्तिस्मा देता हूं परन्तु एक आ रहे हैं जो मुझे कहीं अधिक महान है मैं तो उनके जूतों के बंधन खोलने लायक भी नहीं वे तुम्हें पवित्रा आत्मा और आख से बप्तिस्मा देंगे उनका सूप उनके हाथों में हैं ताकि वे गेहों को भुसी से अलग करके अपने खत्ते में रखें और पवित्रा आत्मा कबूतर के रूप में येशु पर उत्रा और स्वर्ग से आवाज आई तुम मेरे प्रियपुत्र हो मैं तुम से प्रसन्न हूँ लगभग तीस वर्ष की आयू में येशु ने अपनी सेवा आरंब की पवित्रात्मा से परिपूर्ण येशु यर्दन से लोटे आत्मा से प्रेरित वो चालीस दिन तक बयाबान में रहे जहां शैतान उनकी परिक्षा करता रहा इस बीच उन्होंने कुछ नहीं खाया तब शैतान ने उनसे कहा यदि आप परमेश्वर के पुत्र हैं तो इस पत्थर को रोटी बन जाने की आग्या दे ये लिखा है मनुश्य के वल रोटी ही से नहीं पर परमेश्वर के हर बचन से जिवित रहेगा तब शैतान उन्हें उचे स्थान पर ले गया और पल भर में जगत के सारे राज्य दिखाए ये सब अधिकार और वैभव मैं आपको दूगा ये सब मुझे सौपा गया है और जिसे मैं चाहूँ उसे ये सब दे सकता हूँ यदि आप मुझे प्रणाप करें तो ये सब आपका हो जाएगा ये भी लिखा है कि तुम प्रभु अपने परमेश्वर के उपास ना करो और तुम केवल उन्हीं की सेवा करो फिर शैतान उन्हें यरुशलम आराधना लेके गुम्बत पर ले गया यदि आप परमेश्वर के पुत्र हैं तो अपने आपको यहां से गिरा दे क्योंकि पवित्र शास्त्र में लिखा है कि परमेश्वर अपने स्वर्ग दूदों को आग्या देगे कि वे आपकी रक्षा करें वे आपको हाथों हाथों उठालेंगे ताकि आप पे पाउं को पत्धत से ठेज तक न लगे दर्म शास्त्र कहता है तुम प्रभु अपने परमेश्वर की परिक्षा न करो फिर ये शू नासरत आये जहां वो पले बढ़े थे कैसी हो? अच्छी हो सब्बत यानि विश्राम के दिन नियमा नुसार वे आराधना ले गए और उन्हें यशाया बविश्वक्ता की पुस्तक से एक भाग पढ़ने को कहा गया परमेश्वर का आत्मा मुझ पर है क्योंकि उन्होंने मुझे दीनों को शुप संदेश सुनाने के लिए चुना है उन्होंने मुझे भेजा है कि मैं बंदियों को मुक्ती और अंधों को द्रिश्टी पाने का संदेश दू सताय हुए लोगों को मुक्त करने के लिए और ये घोशणा करने के लिए कि समय आ गया है जब परमेश्वर अपने लोगों को बचाएं वे ठीक कहते हैं आज धर्मशास्त्र का ये लिख पूरा हुआ जैसा तुमने अभी सुना इस प्रकार येश्व ने अपना परिचय परमेश्वर द्वारा अभिशिक्त संसार के उद्धार करता के रूप में दिया परन्तु यहूदियों ने उन्हें मसीह स्विकार नहीं किया उन्हें लोगों ने पहाड़ी से गिराना चाहा परन्तु वो भीर से निकल कर अपनी राह चले गए और गलील के नगर कफरनहुम पहुँचे उस समय देश रोमी सामराज्य के अधीन था और लोग उनके अत्याचार से छुटकारा पाने के लिए मसीहा की प्रतीक्षा में थे तुम्हें शानती मिले आपको भी स्वामे तुम्हारी नाव में आ सकता हूं शिमौन क्यों नहीं येश्यू हमें छोटकर नहीं जा रही ना स्वामी हमें कुछ बताईए हमें कुछ बताएं प्रभु येश्यू हमें उप्तेश दें एक बार दोव्यक्ति प्रार्थना करने मंदिर गये एक धार्मिक गुरु और दूसरा चुंगी लेने वाला था धार्मिक गुरु अलग खड़ा होकर यूं प्रार्थना करने लगा परमेश्वर मैं आपका धन्यवाद करता हूँ के मैं दूसरों की तरह लालची बैमान और व्यभिचारी नहीं मैं आपका धन्यवाद करता हूँ के मैं इस चुंगी लेने वाले जैसा नहीं सबता हमें दो बार उप्वास रखता हूँ आमदनी का दस्वान्श आपको देता हूँ परंतु चुंगी लेने वाले ने दूर ही खड़े होकर स्वर्ग की और आखें उठाए बिना अपनी छाती पीट-पीट कर ये कहा हे परमेश्वर मुझ पापी पर दया कर मैं तुमसे कहता हूँ धार्मिक गुरू नहीं परंतु यही चुंगी लेने वाला परमेश्वर की दृष्ट में धर्मी ठैरा और अपने घर गया जो अपने आपको बड़ा मानेगा वो छोटा किया जाएगा परंतु जो अपने आपको छोटा मानेगा वो बड़ा किया जाएगा अपनी नाओं को वहां गहरे पानी में ले चलो और अपने साथियों के साथ मचलियों के लिए जाल डालो ओ स्वामी, हमने सारी रात कड़ा परिश्रम किया परन्तु कुछ न पकड़ा यदि आप कहते हैं, तो मैं जाल डाले देता हूँ याकूब, योहना याकूब, योहना, अपनी नाओ इधर ले और हमारी साहता करो चल्दी, हम नहीं आसकते, बहुत ताम है वास काफी है, इतनी मशलिया बहुत है प्रभू मेरे पास से चले जाईए मैं एक पापी मनुष्य हूँ तुम डरो मत, अब से तुम लोगों को मेरे पास लाओगे मेरे पास आओ और मेरे वचन सुनो मेरी मानो और तुम जीवन पाओगे प्रभू को खोजो जब तक वो मिल सकें उन्हें पुकारो जबके वो पास है दुष्ट अपनी दुष्टता और अधर्मी अपने बुरे विचार छोड़ कर परमेश्वर के पास आएं और वे उन पर दया करेंगे और उन्हें पूर्ण शमादान देंगे तुम आनंदित रहोगे और तुमें शान्ती मिलेगे यही है देखो येशू येशू मेरी एक लौती बेटी को बचा ले प्रभू मुझ पर दया करें मेरी बेटी के वल बारह वर्ष की है और मरने को है स्रिपा करके मेरे साथ चलिए याए रजह पड़ा दुख्या येशू तुम्हारी बेटी नहीं रहे इसलिए गुरू को कश्ट मांदे डरो नहीं विश्वास रखो वो ठीक हो जाएगी चलिए तुम रो मत वो मरी नहीं है वो तो बस सो रही है बेटी उठो इसे कुछ खाने को दो ध्यान रहे यहां जो हुआ है किसी से न कहना उसके बाद उसने चुंगी लेने वाले मत्ती लेवी को चुंगी स्थल पर बैठे देखा मेरे पीचियो प करता है कि हुआ खायू और येशू प्रार्थना करने पहाड़ी पर गए, जहां वे सारी रात परमेश्वर से प्रार्थना करते रहे. और अगले दिन उन्होंने बारा शिश्यों का अभिनन्दन कर उन्हें प्रेरित कहा. शिमॉन जिसे उन्होंने पत्रस नाम दिया. और उसका भाई आंध्रियास, याकूब, और युहन्ना, फिलिप्पुस, और बर्तुलमे, और मत्ती, और थोमा, याकूब हल्फई का पुत्र, और शिमॉन जो जलोतिस कहलाता था, यहुदा जो याकूब का भाई था, और यहुदा इस क्रियो थी जो विश्वास गाती निकला. प्रियो झाले प्रियो जो जो लिए्वास अठाएों निकले वाकूब काूब का अजीए है, यहुदा झाले जो जो शोहना, याकुदाए। यहुदा विवपु काूब, और यहाँ है, धन्य हो तुम जो दीन हो, परमेश्वर का राज्जित तुम्हारा है। धन्य हो तुम जो भूखे हो क्योंकि तुम त्रिप्त किये जाओगे। धन्य हो तुम जो रोते हो तुम हर्शित होगे। धन्य हो तुम जब लोग धेक्कारें, नकारें और अपमानित करें। बात ऐसा ही किया 17, 18, 19, 20 मेरे पास बस इतना ही है क्या मतलब तुम्हारा इतना ही है तुम्हारे पास हाई तुम पर जो अब धनी हो तुमने आराम का जीवन बिता लिया जो धनीना बनना चाहे वो कोई पागल ही होगा हाई तुम पर जो अब हसते हो तुम रोगे और विलाप करोगे अफसोस जब लोग तुम्हारी बढाई करें क्योंकि उनके पूरवजों नभी जूठे बविश्वक्ताओं के लिए यही किया पर मैं तुम लोगों से कहता हूँ शत्रू उसे प्रेहिम रखो ख्रिना करने वालों का बहला करो जो श्राब दें उन्हें आशीश तो बुरा करने वालों के लिए प्रार्थना करो तुम्हारे एक गाल पर कोई थपड मारे तो उसकी और दूसरा भी फेड़ दो कोई तुम्हारा अंगर खा ले तो अपनी कमीज भी उसे दे दो किसी भी मांगने वालों को मना मत करो यदि कोई तुम्हारी वस्तो ले ले तो उसे वापस मत मांगो तुम वही करो जैसा व्यवहर तुम दूसरों से चाहते हो यदि तुम अपनों से प्रेम रखने वालों से प्रेम रखते हो तो तुम्हें आशीश क्यों कर मिलेगी पापी भी अपने प्रेम रखने वालों से प्रेम रखते हैं और यदि स्वयम पर भलाई करने वालों की भलाई करते हो तो तुम क्यूं कर आशीश पाओगे? पापी भी ऐसा ही करते हैं? वे ऐसे कैसे चूज़ते हैं? वो उसे कैसे बाद कर सकता है? पेशर नहीं, शत्रूं उसे प्रेम रखो उनका भला कर, उधार देकर वापसी की आशा न रखो तब तुम्हें बड़ा प्रतिफल मिलेगा तुम परम प्रधान परमेश्वर की संतान ठैरोगे वो दुष्टों और आभार न मानने वालों पर भी क्रिपालू है दयावन्त बनो जैसा तुम्हारा परम पिता दयावन्त है येशु, हमें बचाईए आरोप मत लगाओ तो तुम पर भी नहीं लगेगा दोश मत लगाओ तो तुम पर भी दोश नहीं लगेगा ख्रमा करो तो तुम्हें भी ख्रमा मिलेगी कि प्रभू हमें अपने मार्ग पर चलाएं कि दो तो तुम्हें में दिया जाएगा कि जिस नाप से नापोगे उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा कि अंधा अंधे को मार्ग नहीं दिखा सकता ऐसा करने पर दोनों ही गड़े में गिरेंगे कि अपने भाई की आग के तिनके को क्यूं देखते हो जबके अपनी ही आग का लठा नहीं देख पाते प्रभू हमारा मार्ग दर्शन करें प्रभू हमें आपकी आवश्यक्ता है धन्य है वो माता जिन्होंने आपको जनम दिया और पाला पर वे कितने धन्य हैं जो परमेश् वे मसी हैं इस धर्मगुरु ने येशु को रात्री भोज पर बुलाया येशुन के घर गए और बहुजन करने बैठे चलो बच्चो यहां से चले जाओ तुमने सुनाने जाओ बड़े शरारती है ये बच्चे ये यहां क्या कर रही है ये कर क्या रही है यदि ये मनुष्य सच मुझ कोई भविश्य वक्ता होता तो जान लेता कि ये इस्तरी कैसी है जो उसे चू रही है वो जानता कि वो कैसा पाप में जीवन जी रही है मैं जानता हूँ कि ये इस्तरी कौन है शिमौन मैं तुम्हे एक बात बताता हूँ किसी महाजन के दो कर्सार थे एक पर पांच तो और दूसरे पर पचास रुपए का कर्स था दोनुई कर्स चुकाने की स्थिति में नहीं थे उसने दोनुगा कर्स माफ कर दिया उससे अधिक प्रेम कौन करेगा मरे खयाल से जिसका अधिक कर्स माफ हुआ तुमने ठीक का इस इस्तरी को देखो मैं तुम्हारे घर आया तुमने मुझे बैर दोने के लिए पानी भी नहीं दिया, पर इसने आशूंसे मेरे बैर दोकर अपने बालों से पोचा, तुमने चुम्बन से मेरा भिनंदन नहीं किया, पर जब से मैं आया हूं तब से इसने मेरे पाउं चुमना न छोड़ा, तुमने मेरे सिर पर तेल नही ख्षमा हुए पर जिसे थोड़ी ख्षमा मिली वो थोड़ा ही प्रेम करेगा तुम्हारे पाप ख्षमा हुए तुम्हारे विश्वास में बचा लिया शांती से जाओ प्रभु येशो जगे जगे पर्मिश्वर के राइश्वास में बाना लिज़ा हुए तुम्हारे व्युएं राज्य का शुवसंदेश देने लगे, उनके साथ थे बारा शिष्य और दुष्ट आत्माओं से मुक्त की गई कुछ स्त्रियां, मरियम जो मगदलीनी कहलाती थी, योअन्ना जिसका पती खोजा हैरिदेश के दर्बार में भंडारी था, और सुसन्ना. गलील के शासक हैरोदेश ने यहुन्ना बब्तिस्मा देने वाले को बंदिक्रह में डलवा दिया, क्योंकि योहन्ना ने उसके द्वारा अपनी भावी से विवाह की निंदा की थी. का हो? किसी और की प्रतीक्षा करें. गुरुजी, गुरुजी. यहुन्ना बब्तिस्मा देने वाले ने हमें यह पूछने भेजा है, क्या वही हैं जो आने वाले थे, क्या हम किसी और के आने की प्रतीक्षा करें? जो कुछ तुमने देखा और सुना जाकर यहुन्ना से कहो. अंधे देख सकते हैं, लंगडे चल सकते हैं. धन्य है वे लोग जो मुझ पर संदेह नहीं करते हैं. क्रुपया, मुझे उठा लीजिए. आजाओ मेरे कंदेपे, अब तुम देख सकते हो? हाँ, मैं येशु को देख सकता हूँ. एक बीज बोने वाला बीज बोने निकला. बोते हुए कुछ बीज मार के किनारे गिरे और रौंद डाले गए. और पक्षियों ने उन्हें चुग लिया. और कुछ पत्रीली भूमी पर गिरे, जब वो उगे तो पानी न मिलने के कारण वे सब मुर्चा गए. और कुछ जाडियों के बीच में गिरे, जाडियों ने साथ साथ बढ़कर उन्हें दबा दिया. परन्तु कुछ बीज अच्छी भूमी पर गिरे, और सभी पौदों ने उग कर फल दिया. प्रत्य एक ने सौ गुना. गुरुजी, जब भीड जमा होती है तो अब उधारणों में क्यों बाते करते हैं? परमेश्वर के राज्य के रहसियों का ग्यान तुम्हें दिया गया है, परन्तु औरों को उधारणों में सुनाया जाता है, क्योंकि वो देखते हुए भी नहीं देख पाते और सुनते हुए भी नहीं समझते. इस उधारण कार्थ ये है, बीज, परमेश्वर का वचन है. मार्क के किनारे गिरे बीज उन्हें दर्शाते हैं, जो वचन सुनते हैं, पर शैतान आकर उनके मन में से वचन चुरा लेता है, ताके वे विश्वास करके कहीं मुक्ति न पालें. पत्रीली भूमी पर गिरे बीज उन्हें दर्शाते हैं, जो वचन सुनकर आनंद से ग्रेन करते हैं, पर जड़ नहीं पकड़ पाते हैं, वो कुछ देर तक विश्वास करते हैं, और परीक्षा की घड़ी आने पर टिक नहीं पाते हैं. जाडियों में गिरे बीज उन्हें दर्शाते हैं, जो वचन सुनते हैं, परंतु जीवन की चिंताओं, धन, मोह वा भोग विलास में फसने से, उनके फल कभी नहीं पकते हैं. वे बीज जो अच्छी भूमी पर गिरें, उन लोगों के प्रतीक हैं, जो वचन सुनकर उसे भले और आज्याकारी मन से ग्रहन करते हैं, और फलवन्त होने तक उन्हें समाले रखते हैं. दिया जला कर कोई बरतन से नहीं ढहकता, और नहीं खाट के नीचे रखता है, बलके उसे दीवार पर रखता है, ताके भीतर आने वालों को उससे प्रकाश मिले. जो कुछ छिपा है, वो बाहर लाया जाएगा, और जो ढखा है, उसे ढूंड कर प्रकाश मिलाया जाएगा. इसलिए सचेत रहो कि तुम कैसे सुनते हो, क्योंकि जिसके पास है, उसे और दिया जाएगा, और जिसके पास नहीं है, उससे वो भी ले लिया जाएगा, जो उसके पास है. गुरुजी, आपके माता और भाई वहाँ बाहर खड़े हैं, आपसे मिलना चाहते हैं. मेरी माँ और मेरे भाई वे हैं, जो परमेश्वर का बचन सुनते और मानते हैं. एक दिन प्रभु येशु अपने शिश्यों के साथ एक नाव पर बैठे और उनसे कहा, आओ हम जील के पार चलें. नाव चल रही थी और येशु सो गये. मेरे चल चल रही और मेरे खकतिने खरेवश्वर के अची और में भी और एकर बाहँश्यों के साथ इसावश्यों के और मेरे तंसे का ओर्न से पता को लाई। प्रादे ! झाय को बच्रादे ! स्वाबे, स्वाबे, प्रभु येशु, हम नाशुए जाते हैं, हमें लेहरे घेर रही है, हम टूप जाएंगे, हमें बचाइए, कि अ Haiti के सल, करा दे झाएंगे, सुमारी प्रह एसट जाएंगे, सुमारा खुए, जासर हमें जाहें जाएंगे, सुमारा सावा जाएंगे, सुमारान रही है Гईुए आप, हमेन हमेंगे, कि अविशको Council कहां गया तुम्हारा विश्वास औरवे करासिन्यों के देश पहुँचे जो जील के पार गलील के सामने था येशुप परमपर्धान परमिश्वर के पुत्र आप मुस्से क्या चाहते हैं मैं आपसे विंती करता हूँ मुझे दंड ना दे क्या नाम है तुम्हारा सेना प्रभू विंती करते हैं हमें दरख कुंड में ना भेजें पर सुवरों के उस जुंड में भेज दें और दुष्टा आत्माएं उसमें से निकल कर आजाओ सुवरों ने समा दें यहां से चला जाओ ए इस जादुगर हमें छोड़ते यहां से दूर चला जाओ हमें छोड़ते यहां से चला जाओ आप जहां जाएंगे मैं भी साथ चलूँगा मुझे अपने साथ आने दें घर लोट जाओ परमेश्वर ने जो किया है वो बताओ प्रभु येश्व वो उनके शिश्व भीर से अलग होने के लिए बैच सिता पहुचे पर भीर को इसका पता चल गया तो वो प्रभु के पीछे हो ली प्रभु के शाम को पत्रस ने कहा स्वामी इन लोगों को भेज दें कि वे आसपास के गावों और बस्तियों में जाकर अपने लिए भोजन और रहने की जगे ढूंड सके ये एक सुनसान जगे है तुम स्वयम इनके भोजन का प्रबंध करो लेकिन हमारे पास केवल पांच रोटियां और दो मच्छिया ही है दन्य है आप प्रबु परमेश्वर त्रिष्टी के मालिक जो धरती पर अन उप जाते हैं ये जो जो आना कर दो आना के अरे काँ एपानील नहीं आप डिसक्राद्वेश्वर ये तो जमटकार है ये विश्वासन आलिए ये विश्वासन आफिए झाल झाल लोग मेरे बारे में क्या कहते हैं? कई आपको योहन्ना बब्तिस्मा देने वाला कहते हैं तो कोई आपको एलिया भी कहते हैं और कितनों का तो ये कहना है कि कोई प्राचीन भविश्य वक्ता फिर जी उठे हैं तुम क्या कहते हो? तुम बताओ काउन हूँ मैं? तुम ये बात किसी से न कहना, मेरे लिए आवश्य है कि मैं दुख उठाओं, तिरे स्कृत किया जाओं, और जान से मार डाला जाओं, परंतु तीसरे दिन ब्रितकों में से जी उठूं Oh clearly the sky reveals God's glory Each day announces it to the following day Each night repeats it to the next क्या तुम में से कोई मेरे साथ हाएगा? मैं आपके पीछे चलूँगा, गुरूजी. पर पहले जाके अपने घरवालों से विदा ले लूँ. जो कोई अपना हाथ हल पर रखकर पीछे देखता, वो परमेश्वर के राजी की योग ये नहीं. यदि कोई मेरे साथ चलना चाहता है, तो वो स्वहिम से इंकार करे, और प्रते दिन अपना क्रूस उठा कर मेरे पीछे हो ले. क्योंकि जो कोई अपने प्राण बचाना चाहेगा, वो उसे खोएगा. और जो कोई मेरे लिए अपने प्राण खोएगा, वो उसे बचाएगा. यदि मनुष्य सारे जगत को प्राप्त कर अपने प्राण खोदे, तो क्या लाब? जो कोई मुझते और मेरे शक्षाओं से लजाता है, तो मैं भी अपनी और पिता की वस्वर्ग दूतों की महिमा सहिर, जब आऊँगा तो उस मनुष्य से लजाऊँगा. सच कहता हूँ, यहाँ कुछ ऐसे भी हैं कि जब तक परमेश्वर का राज जिन्न देख ले, मृत्यों नहीं देखेंगे. तब प्रभु यशू यहुन्ना, याकूब और पत्रस के साथ पहाड़ पर प्रार्थना के लिए गए. प्रार्थना के दोरान उनके चेहरे का स्वरूब बदल गया और वस्त्र सफेद होकर जगमगाने लगे. अचानक स्वर्गिय महमा से परिपूर्ण भविश्यवक्ता, मूसा और एलिया, प्रभु यशू से बातें करने लगे. आप परमेश्वर का उद्देश्च पूरा करेंगी. आपके मृत्यों यरुशलम में होगी. जाते समय पत्रस ने प्रभु यशू से कहा, स्वामी, ये कितना अच्छा है कि हम यहाँ पर रहें. हम तीन मंडब बनाएंगे. एक आपके लिए. पत्रस ये कही रहा था कि एक बादल ने वहें घेर लिया और शिश डर गए. और बादलों से आवाज आई. ये मेरा पुत्र है. जिसे मैंने चुना है. इसकी सुनू. गुरुची, गुरुची. क्रिपा करके मेरे बेटे को देखिए देहा करके उसकी सहायता कीजिए ये मेरी अकेली सम्तान है मैंने आपके चेलों से दुष्टात्मा निकालने की विंति की पर तुवे से ना निकाल पाए ए अविश्वासी और हठीले लोगों मैं तुमारे साथ कब तक रहूं और तुम्हें सहता रहूं अपने बुत्र को यह लाओ करें हम गई आप प्रफ़ेति अजन्देत झाल और इसका चेहरा भी ठीक हो गया, विश्वास नहीं होता हमें प्रार्थना करना सिखाएं जैसे यहुना ने अपने शुष्यों को सिखाया तुम इस तरह प्रार्थना करो हे हमारे पिता आप जो स्वर्ग में हैं, आपका नाम पवित्र माना जाएं आपका राज्या है, आपकी इच्छा जैसे स्वर्ग में वैसे ही प्रित्वी पर भी पूरी हो हमारी प्रतिदिन की रोटी आज हमें दें हमारे अपराधों को क्षमा करें जैसे हमने अपराधियों को क्षमा किया है और हमें परिक्षा में न पढ़ने दें परंतु बुराई से बचाएं मांगो, तो तुम्हें दिया जाएगा धूंडो, तो तुम पाओगे, खट-खटाओ तो तुम्हारे लिए द्वार खोला जाएगा, क्योंकि जो मांगता है उससे दिया जाता है, और जो धूंडता है वो पाता है, और जो खट-खटाता है उसके लिए द्वार खोला जाता है. कि तुम में से ऐसा कौन पिपतà होगा जो अपने पुत्र को रोटी मांगने पर पत्थर देंगा या पानी मांगनेपर उसे जहर देगा जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी वस्तुएं देना जानते हो। तो तुम्हारा परमपिता परमेश्वर अपने मांगने वालों को पवित्र आत्मा क्यूं न देगा? मैं कहता हूँ, अपने प्राणों की चिंता न करो कि हम क्या खाएंगे और ना ही अपने शरीर की की क्या पहनेंगे क्योंकि प्राण भोजन से बढ़कर है और शरीर वस्त्र से बढ़कर पक्षियों पर दिहान दो वे न बोते हैं न काटते हैं और नहीं उनके कोई भंडार है फिर भी परमेश्वर उन्हें खिलाता है और तुम तो पक्षियों की तुल्ला में कहीं बढ़कर हो तुम मेंसे कौन चिंता करके अपनी आयू बढ़ा सकता है जब तुम ये छोटा सा काम नहीं कर सकते तो बागी चिंता क्यों करते हो इन फूलों को देखो, ये कैसे बढ़ते हैं वे किसी तरह का परिश्रम नहीं करते राजा सुलिमान इन में से एक के समान भी सुन्दर वस्तर न पहन सका यदि परमेश्वर मैदान की घास को सजाते जो आज है और कल आग में छोंकी जाएगी तो निश्चा ही वर तुम्हें भी वस्तर पहनाएंगे हे अल्प विश्वासियों हमारे विश्वास को बढ़ाएं यदि तुम्हारा विश्वास राई के दाने के बराबर भी होता तो तुम इस पेड़ से कहते के जड़ से उखड़ कर समंदर में जा लग तो ये तुम्हारी बार मान लेता कि अल्प विश्वास राई पाप में पढ़ने की परिक्षा अवश्य आती है परंतो अफसोस जिसके द्वारवे आती है जो किसी के लिए पाप का कारण बनता है उसके लिए यही ठीक है कि उसके गले में भारी पत्थर लटका कर समुद्र में डाल दिया जाए परमेश्वर का राजी किसके समान है वो ऐसा है एक मनुष्य राई का दाना लेकर अपने खेत में बोता है और वो पौधा बढ़कर पेड़ बन जाता है और पक्षी उसकी डालियों पर घोसला बनाते है मुझे नहीं पता यह क्या कह रहा है तुम चूंगी लेने वालों और अन्य पापियों के साथ क्यों खाते पीते हो स्वास्त लोगों को बैद्दी की आवशक्ता नहीं होती परंतुरोगियों को है जो बहिशक्रित है मैं उनको पश्चाताप का संदेश देने आया हूँ सम्मानितों को नहीं हमें स्वर्ग के राज्य के बारे में बताएं क्या और भी कुछ है ऐ मेरे लोगों बहभीत नहों परंपिता की ये इच्छा है कि तुम्हें राज्य दें अपना सब कुछ बेच कर पैसा गरीबों को दान कर दो और ऐसे बटुए बनाओ जो फटते नहीं स्वर्ग में धनी कठा करो जहां वो घटता नहीं क्योंकि कोई चोर वहां नहीं पहुंश सकता नहीं कीड़ा उसे नश्ट कर सकता है कि जहां तुम्हारा धन होगा वहीं तुम्हारा मन भी लगेगा हे नारी तुम अपनी बीमारी से मुक्त हुई देखो देखो यह चल्दी हो गई यह तच्छमतकार है देखो यह चल्दी हो गई आओ देखो हफते में छे दिनों तक हम काम कर सकते हैं तो चंगाई के लिए हम इन में से किसी भी दिन आ सकते हैं मगर विश्राम के दिन नहीं अरे कप्तियों क्या विश्राम के दिन तुम में से हर कोई अपने गधे या बैल को खोल कर उन्हें पानी पिलाने नहीं ले जाता और यहां पर यह स्त्री जो अब्राहम के बंचते हैं जो 18 वश तक शैतान के बंधन में थी क्या विश्राम के दिन उसे ब्मुक्ट करना उचित न था है उत्तम गुरुजी अनंत जीवन पाने के लिए मुझे क्या करना चाहिए तुम मुझे उत्तम क्यों गैते हैं कोई भी उत्तम नहीं परमेश्वर के सिवा तुम आज्याएं तो जानते हो विए भिचार न करना हत्या न करना किसी पर जूटे आरोप न लगाना अपने माता पिता का आदर करना परन्तु ये सभी आज्याएं तुम्हें बच्पन से ही मानता आया हूं तुम्हारे लिए काम करना वश्चक है अपना सब कुछ बेचकर धन गरीबों को बाट दो तुम्हें स्वर्ग में धन मिलेगा फिर मेरे पीछे हो लो मगर हम तो व्यापारी हैं बहुत धन्वान धन्वान का परमेश्वर के राज में प्रविश कितना कठे है धन्वान के लिए परमेश्वर के राज में प्रविश मुश्किल है जबकि उट का सूई के नाके से निकलना सहज है तो फिर कौन मुक्ति पा सकता है जो मनुश्य के लिए संभव है वो परमेश्वर के लिए स कह सकता कि देखो यह यहां है यह वहां है क्योंकि परमेश्वर का राजित तुम में है वो समय आयेगा जब तुम परमेश्वर के पुत्र के आगमन का दिन देखना चाहोगे पर देखना पाओगे जैसे बिजली आकाश के एक ओर से दूसरी ओर तक प्रजवलित होती है वैसे ही परमेश्वर का पुत्र भी प्रकट होगा परन्तु पहले उसे बहुत दुख उठाना होगा और इस युक के लोग उसका तिरसकार करेंगे आकाश और प्रित्वी का टल जाना सहजे परन्तु परमेश्वर के वचन का एक शब्द निश्फलना होगा मैं कहता हूँ जो तुम देखते और सुनते हो बहुत से भविश्वक्ताओं और राजाओं ने देखना और सुनना चाहा परन्तु ऐसा न कर सके हम क्या करें धर्म शास्त्र क्या कहता है इसका क्या अर्थ है तुम अपने प्रभू परमेश्वर को संपूर्ण रधय संपूर्ण प्राण संपूर्ण सामर्थय संपूर्ण मन से प्रेम करो पढ़ोसी को अपने समान प्रेम करो तुमने ठीक का यही करो तो जीवित रहोग मेरा पड़ोसी कौन है वे सेनिक तो नहीं क्या राजा होगा एक बार एक मनुष्य यरुशलम से यरी हो जा रहा था तब डाकों ने हमला किया और लूट कर उसे अधमरा छोड़ कर चले गए तब एक धर्मगुरू वहां से गुजरा और उसे देखकर वहां से कत्रा कर चला गया इसी प्रकार एक पुरोहिद भी वहां से निकला पास आया उस व्यक्ति को देखा और मूँ पहेर कर चला गया परंतो एक दलित ने मार्ग से गुजरते समय उस घायल मनुश को देखा और उसका हिर्दय दया से बार गया। उसने घायल के पास जाकर घावों को साफ किया। फिर उसे अपनी सवारी पर बैठा कर वो एक सराय में ले गया जहां उसकी सेवा टहल की। दूसरी दिन मालिक को कुछ रुपए देकर उसकी देखभाल करने को कहा। और कहा जो कुछ खर्च आएगा मैं लोटने पर तुम्हें दे दूँगा। इन तीनों में से किसने डाकूँ द्वारा लुटे व्यक्ति से अच्छे पडोसी का फर्ज निभाया। जिसने उस पर दया की। फिर तुम भी यही करो। बच्चों को मेरे पास आने दौरोंने मना मत करो। क्योंकि परमेश्वर का राज्य ऐसूं का ही है। मैं तुमसे सच कहता हूँ। जो कोई परमेश्वर के राज्य को इस बालक की तरह ग्रह नहीं करता वो उसमें कभी प्रवेश्णा करेगा। जो कोई मेरे नाम से इस बालक का स्वागत करता है मेरा करता है। जो मुझे स्वीकार करता है मेरे भीजने वाले को करता है। तुम में सबसे छोटा ही सबसे महान है यहां क्या हो रहा है कौन जा रहा है नासरत के येशु यहां से जा रहे है येशु प्रभू येशु ए दाउद की संतान मुझ पर दया करें मैं तुम्हारे लिए क्या करूँ मैं फिर से देखना चाहता हूँ तो देखो तुम्हारे विश्वास ने तुम्हें चंगा किया मैं देख सकता हूँ मुझे दिखाई पड़ रहा है मैं देख रहा हूँ येशु यरुशलन जाते समय हर जगे प्रभी येशु को भरी भीड मिली लोग उनसे उद्धार का मार्ग और परमिश्वर के राज के बारे में और जानना चाहते थे लोगों ने प्रभु येशु को अपने प्रभु और स्वामी के रूप में स्वीकार करना प्रारम कर दिया दर्शन को उत्सुक यरी हो नगर में जकई नाम का चुंगी लेने वाला येशु को देखने की उत्सुक्ता में पेड़ पर चल गया जकई जल्दी नीचे उत्रो क्योंकि आज मुझे तुमारे घर ठेरना है मेरे घर? उसके घर का ठेरेगा? सब्सक्राइशु को कैसे जात रहे है सुनो मैं अपनी संपत्ती का आधा भाग गरीबों को दे दूगा अगर मैंने किसी को ठगा है तो मैं उससे चार गुना लोटा दूँगा मैं नहीं मान सकता कि एक चुंगी लेने वाला पैसा आज इस घर में मुक्ति आईए ये मनुष्य भी इब्राहिम के वंचते ही है मैं खोए हुएं को ढूणने और उनका उद्धार करने आया हूँ सुनो हम येरुशलम जा रहे हैं जहां मेरे विश्य में की गई भविश्वक्ताओं के हर भविश्वारी पूरी होगी मुझे अन्य जातियों के हाथ सौपा जाएगा वे मेरा उभास करेंगे मुझे अपमानित कर मुझ पर थूकेंगे कोड़े लगाएंगे और मार डालेंगे परंतु तीसरे दिन मैं जी उठोंगा और प्रभु येशु द्रण निश्चय के साथ यरुशलम की ओर चल दिये हालांके वे जानती थे कि उन्हें मानव जाति के पापों के लिए अपने प्रान देने होंगे फिर भी वे यरुशलम की ओर बढ़ते गए बहुत से लोग उनके आगमन पर आनंदित हुए और उन्हें अपना राजा मान दिया गुरू अपने शिश्चों को आज्या दे कि वे शांत रहें मैं कहता हूँ यदि ये चुप रहे तो स्वयम ये पत्थर चिल्ला उठेंगे सब को आशीश मिले प्रभु येशु येरुशलम के निकट पहुँचे उन्होंने उसे देखा और रो पड़े भला होता यदि तु आज अपनी शांती का मार्क जान लेता परंतु तो इसमें असा फ़ल रहा वे दिन आएंगे जब तेरे शत्रों मोर्चा बांद कर तुझे घेर लेंगे और चारों और से तुझ पर प्रहार करेंगे इन ही दिवारों के बीच तुझे तबाह कर देंगे तुझे और तेरे लोगों को और वो पूरी तरह तेरा सर्वनाश करके रहेंगे क्योंकि तुने अपने अनुग्रह के समय को नहीं पहचाना येरुशलम का पवित्र मंदिर आराधना का स्थान होने के बजाए व्यापार का केंद्र बन चुका था पाच्छे साथ आज नुक तस ग्यारं बाते चौना पन्न सुना से अपना तार निस पीस इक्कीस बाते इस चोईस पच्छेस चम्रीस सटाइस अटाइस ये लिखा है मेरा धर प्रार्तना का घर होगा परंतो तुम ने उसे डाकों की खो बना दिया ये मेरे चानवरों को ख़गा रहा है रोकों से रोकों से कुछ राजनीतिग्यों और धर्म गुरूं में प्रभु येशु के प्रति विरोधु करने लगा क्योंकि लोग उन्हें राजा मानने लगें मैंने तो सुना है कि बहुत सो लोगों ने उसे अपना राजा मान लिया है राजा बिकारियों विश्यां और चोरों का उसके सामान हमने बहुत देखे वे आके अपने दावी करके चले जाते हैं लोग भूल जाते हैं अन्जान मत बनो उसके अनुयाई प्रते दिन बढ़ रहे हैं उसकी सराह ना करते हैं लोग और सोचते हैं कि वो राजा है मैं आपको चेतावनी देता हूँ कि अगर इस आदमी ने और शान्ती भंकी तो आप ही जिम्यदार होंगे शायद इसे ही कहते हैं हमें गलीली का सामना करना होगा और जैसे जैसे धर्म गुरूओं शास्तियों के पाखंडी वर्ग के प्रती येशु का तिरसकार बढ़ने लगा यहूदियों में उनके अनुयाई भी बढ़ने लगे दूसरी तरफ उन लोगों का भी विरोध बढ़ा जिनकी उन्होंने आलोचना की थी प्रभू येशु ने मंदिर में एक निर्धन विद्वा को दो तांबे के सिक्के डालते देखा ज्यादा नहीं दे सकती मैं कहता हूँ इस निर्धन विद्वा ने सबसे ज्यादा दान दिया है क्योंकि दूसरों ने अपने बहुत से धन में से थोड़ा सा दिया है परन तो इसने गरीब होते हुए भी अपनी सारी जीविका और पूंजी दे दी हमें बताईए आपको ऐसा कहने का क्या अधिकार है किसने दी आपको ये अधिकार अब मैं तुमसे एक प्रशन पूछता यहुन्ना को बबतिस्मा देने का अधिकार परमेश्वर से मिला था या मनुष्य से हम क्या उतर दें यदि परमेश्वर की ओर से कहेंगे तो वो कहेगा तुमने यह अन्ना का विश्वास क्यों नहीं किया और यदि मनुष्य की ओर से कहें तो यह भीड हमें पथरवा करेगी क्योंको यह सब यहुन्ना को भविश्वक्ता मानते हैं हमें नहीं मालूम यह अधिकार कहां से मिला तो मैं भी तुम्हें नहीं बताता कि मैं यह सब कुछ किस अधिकार से करता हूँ एक बार एक मनुष्य ने अंगूर की बारी लगाई उसे ठेके पे देकर लंबे समय के लिए कहीं चला गया जब अंगूरों को इकठा करने का समय आया तो उसने अपने एक दास को भेजा कि फसल में उसका हिस्सा उसे मिल सके परंतु ठेके दारों ने उसे पीट कर खाली हाथ भगा दिया तब उसने दूसरे दास को भेजा पर ठेके दारों ने उसे भी पीटा और अपमानित करके उसे भी खाली हाथ लोटा दिया तब उसने तीसरे दास को भेजा किंतु ठेकेदारों ने उसे मार पीट के बाग के बाहर धकेल दिया तब अंगूर बारी के मालिक ने अपने मन में सोचा अब मैं क्या करूँ अब मैं अपने प्रिय पुत्र को भेजूँगा अवश्य ही वे उसका आदर करेंगे परंतु ठेकेदारों ने उसे आते देखकर आपस में कहा ये तो मालिक का पुत्र है उसे मार डालें तो ये जैदाद हमारी हो जाएगी हमें और बताएं उन्होंने उसे बारी के बाहर निकाला और मार डाला अब देखो मालिक उन ठेकेदारों के साथ क्या करेगा वो आकर उनको मारेगा और अंगूर की बारी दूसरे को देदेगा तो इस वचन का क्या अभी प्राय है जिस पत्थर को राज मिस्त्रियों ने निकम्मा जान नकार दिया वही पत्थर सबसे श्रेष्ट सिद्ध हुआ जो कोई इस पत्थर पर गिरेगा वो चक्राचूर हो जाएगा और यदि ये पत्थर किसी पर भी गिरेगा तो उसे पीस कर रख देगा गुरू जी हम जानते हैं कि आप जो कहते हैं सिखाते हैं वो सही है हम जानते हैं कि आप मनुष्य के पत पर ध्यान नहीं देते मगर मनुष्य के लिए परमेशुर की मर्जी का सत्य सिखाते है बताएं, रोमी समराट को कर देना हमारे लिए क्या नियम के अनुसार है या नहीं है प्रभू साफधान वो आपको फसाना चाहते है मुझे एक चांदी का सिक्का दो इस पर किसका चित्रो नाम अंकित है राजा का तब जो राजा का है वो सब राजा को दो जो परमेश्वर का वो परमेश्वर को दो तुम्हारा इस विशे में क्या उत्तर है तब अख्मीरी रोटी का पर्वर ने कटाया जिसे फसेह का पर्वर कहते हैं और प्रभु येश्व ने शिमौन पत्रस और यहुन्ना को फसेह का भोजन तयार करने पहले ही भेज दिया मेरी बड़ी इच्छा थी कि दुख भोगने से पहले ये फसेह का भूश तुम्हारे साथ खाऊं मैं तुमसे कहता हूँ पर्मेश्वर के राज में इसका ओदेश पूरा ना होने तक मैं इसे नहीं खाऊंगा धन्य है आप प्रभु पर्मेश्वर स्रिष्ठी के मालिक जो अंगूर की बेल पर फल लाते हैं इसे लो और आपस में बाट लो मैं तुमसे कहता हूँ कि जब तक पर्मेश्वर का राज जिन आ जाए मैं अंगूर का रस नहीं पियूँगा धन्य है आप प्रभु पर्मेश्वर स्रिष्ठी के मालिक जो धर्थी पर अन्नुप जाते हैं ये मेरी दे है जो तुम्हारे लिए दी जाती है मेरी याद में ऐसा ही किया करो ये प्याला मेरे लहू में नई वाचा है जो तुम्हारे लिए बाहया जाता है पर देखो मुझे पकड़वाने वाला मेरे साथ इसी मेस पर है मेरी मृत्य तो निश्चित है जैसा कि पर निश्वर ने ठैराया है पर अफसोस उस पर जो मुझे पकड़वाया ये नहीं हो सकता ये कोई नहीं होता असंभाव कौन है वो तो के बास प्रभू ये असंभाव तुम में सबसे बड़ा सबसे छोटे की तरह बने और अगुवा सेवक के समान बड़ा कौन है वो जो भोजन पर बैठा है या वो जो सेवा करता है हाँ वही जो मीज पर बैठा है परन्तु मैं तुमारे बीच सेवक की तरह हूँ मेरी सभी परिक्षाओं में तुम मेरे साथ रहे और जैसा मेरे पिता ने मुझे राज्य करने का अधिकार दिया ये अधिकार में तुम्हें देता हूँ तुम मेरे राज्य में मेरी मेज पर भोजन करोगे और तुम सिंघासनों पर बैठकर इसराइल के बारह गोत्रों पर राज्य करोगे तब तो कोई धोके बास नहीं शिमान शिमान सुनो शैतान तुम सब की परिक्षा लेना चाहता है कि अच्छे को बुरे से अलग करें जैसे किसान गेहूं को भूसी से अलग करता है परंतु मैंने प्रार्थना किये कि तुम्हारा विश्वास न डगमगाए और जब तुम मेरी और लोटो तो अपने भाईयों को डारस बंदाना प्रभू मैं आपके साथ पंदीगरह जाने के लिए और मरने को भी तैयार हूं मैं कहता हूं पत्रस कि आज मुर्गे के बांग देने से पहले तुम तीम बार इंकार करोगे कि मुझे नहीं जानते मैंने तुम्हें बिना बटूए जोली और जूते के भीजा तो कोई कमी हुई नहीं कोई कमी नहीं अब जिसके पास बटूआ या जोला हो वो उससे ले ले और जिसके पास तलवार ना हो वो अपने कपड़े बेचकर खरीद ले मैं कहता हूँ धर्म शास्त्र में लिखा है वो अपरादियों में गिना जाएगा और मेरे विशे में लिखा सब पूरा हो रहा है देखें यहां दो तलवार है प्रभू बहुत है और प्रभू येशु से छुटकारा पाने के लिए धर्म गुरूं की एक सभा हुई तब शैतान यहुदा इस क्रियोती में समा गया जो बारा शिश्यों में से एक था उसने धर्मिक गुरूं के साथ मिलकर प्रभू येशु को पकड़वाने का शर्यंत्र रचा प्रभू येशु प्रार्फना करने यरुशलिम से जैतून के पाहड पर गए प्रार्फना करो ताके तुम परीक्षा में न पड़ो यहुदा इसक्रियोती ने केवल तीस चांदी के सिक्कों के लिए प्रभू येशु से विश्वास गहत किया प्रभू येशु जानते थे के मानव जाती के पापों के लिए उनके प्रान देने की घड़िया पहुंची है और वे प्रार्थना करने लगे हे पिता अगर आप जाहें तो ये प्याला मेरे पास से अटाले तो भी मेरी नहीं आपके इच्छा पूरी हो और प्रभू येशु को सामर्थ देने के लिए एक स्वर्ग दूद प्रकट हुआ और उनका पसीना लहु की बड़ी-बड़ी बूंदें बन कर भूमी पर गिर रहा था और उनका पस्वर्ग प्रकट हुआ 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 तुम क्यूं सो रहे हो उठो और प्रार्थना करो कि तुम परीक्षा में न पड़ो यहुआ हुआ यहुदा क्या तुम चुम बन लेकर मुझे पकड़वा रहे हो प्रभू क्या इसे दल्वार से मार दे जाओ इसे पकड़ बस बहुत हो गया जमतकार मुझे डाकू समझ कर तुम तलवारें और लाठियां लेकर आयों मैं मंदिर में हर दिन तुम्हारे साथ था तब तुमने मुझे नहीं पकड़ा यह तुम्हारे सक्रिय होने की घड़ी है जबके अंधकार का सामराज्य है थुम्हारा है पकड़ लोई से इस पे निग्रानी रखो तब सिपाही उन्हें पकड़कर आंगर में लाए और यहुदियों का राजा कहकर उनका ठेटा कहने लगे अरे राजा के कपड़े तो देखो बता अब क्या होने वाला है क्या तू हमें बचाएगा ओ महाराज क्या तू बचाएगा यह मनुश्यवी येश्यू के साथ था बहन मैं तो उसे जानता थक नहीं मैंने दोनों को साथ देखा है हम तो तेरे नाकर है बड़े बंते थे अब कैसा लगता है तू भी तो उनमें से एक है वो बै नहीं इसमें कोई शक नहीं कि ये मनुश्य येश्यू के साथ देखा है प्रभू येश्यू ने मुड़कर सीधे पत्रस को देखा तब पत्रस को येश्यू की वो बात याद आई कि आज मुरगे की बांग देने से पहले तुम तीन बार मेरा इंकार करोगे प्रभू जी हम विंति करते हैं कि आप अपनी महांता कि अनुसार हम पर तया करें प्रभू जब हमारे पूर्वजों ने आपका विरोद किया तब आप उनसे क्रोधे थें फिर भी उनका नाश नहीं किया परंतु शबा किया अपने अपने प्रेम वाचा तथा विश्वास योगता के कारण उन्हें उन्हें शबा कर दिया है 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 अब तुझे किस ने मारा भविश्वानी कर अब तुझे कौन मारेगा बस करो यह सब बंद करो इसे सभा के सामने ले आओ चल प्रभु येशु से पूछताज के लिए धर्म गुरुओं ने एक सभा बुलाई हमें बता क्या तू ही मसी है यदि मैं बताऊंगा तो तुम विश्वास न करोगे यदि मैं तुम से प्रशन पूछू तब तुम उत्तर न दे सकोगे लेकिन अब से मैं निश्चे ही सर्वशक्तिमान परमेश्वर के दाहिनी और बैठूंगा तो क्या तू परमेश्वर पुत्र है हाँ मैं हूँ हमने खुद अपने कानों से सुना कि इसने क्या कहा हम इसे पिलाथ उसके पास ले जाएंगे हाँ हाँ इसे ले चलो चलो और वे प्रभू येश्व को क्रूर रोमी शासक बिलाथ उसके पास ले गए जो हजारों को क्रूस पर चड़ाने के लिए जिम्मेदार था इतनी सुवा सुवा तुम लोग मुझसे क्या चाहते हो हमने इसे लोगों को पहकाते हुए पकड़ा है इसने मंदिर के बाजार में खलबली मचा दी इसकी सजा क्या होगी इसे दंड दो मैं इस मनुश में दंड देने योगी कोई अपरात नहीं पाता हमने इसे दोशी पाया रोमी समराड को कर देने को मना करता है मसी होने का दावा करता है और राजा भी राजा क्या आप यहुदियों के राजा हैं तुमने खुद कहा इसने यह सब गलील में आरम किया था अब यहां भी आ पहुंचा है गलील में क्या ये मनुष्य गलीली है ऐसा है तो इसे राजा हेरोदेश को सौप देना चाहिए वो अभी भी यरुशिलम में ही है ना इसे बहा ले जाओ तो अपने विशा में क्या कहते हो तुम वे कौन है जिने तुम अपना शिश्य कहते हो मैंने बहुतों से सुना है कि तुम आश्यारे कर्म भी करते हो फिर मेरे लिए भी कुछ करो महराज ये सबी लोगों को बहका रहा है और अपने आपको राजा कहता है ये मनुश्य राजा महराज इसे खुद पीटो ले जाओ इसे बिला दूसके पास ये उसी के प्रांध का है ले प्रांध करते है इस व्यक्ति ने मृत्यूद अंड की योगियों कोई अपराद नहीं किया तो मैं इसे कोड़े लगवा कर छोड़े देता हूं इस त्युहार के समय हमारे लिए आप एक आदमी को छोड़ने का अधिकार रखते हैं हमारे लिए छोड़ते हैं बरब्बा और इस मनुश्य को तंब हाँ हाँ हमें बरब्बा आचाए है इसे क्रूस्फफचर हाँ है इसे क्रूस्फफचर हाँ क्यों प्हुखचर हैרט कि दुर्अ जूस्फबाचा इसे पार। है करोड़ने कर दिमसीन इह इसे क्यार्ट से यहां एभबाब। घंवा है इसे उठाओ वो जोर जोर से चिला रहे थे कि येशु को कुरूस पर चढ़ाया जाए तो बिलात उसने येशु को मित्दन दिया बदले में हत्या और दंगे के लिए बंदी बरवा को रिहा कर दिया गया और उस पर चढ़ाने के लिए येशु को उनके हवाले कर दिया वापर जाओ उससे दूर रहो पीछे हटो दूर रहो उससे दूर रहो पिर फिर्त में हमोगाई पिर्च विशनी पिर्थ पिर्शि ush बद्ट्ट्रो प्रे sólo पर ईससे थीर्थ झांभ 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 कि एई कि क्या नाम है तुम्हारा अजूर मुझे शमॉन को रहनी कहते हैं इधार आओ तो रफ्षिया काटो इसे उठाओ आगे चलो कि अ अचिरी अचिरी जला आओ को कि अंचिकरी आओ अचिए अचिरी अचिरी आओ जैंनल क्या सबस्टारा थीचिरी श्राओ अचिरी आओ कुरी 7 कि अचिरी आओ वॉझ गॉच्छ जाइ बपनों पिजे आए बपनों पिजे मरे साथ किया कुछ न होगा परमेश्वर आपकी सहायता करें, हम आपके लिए प्राफ्थना करेंगे. आपके! कि अख़कर बागा है आफ हम लाओ! आव! आव!! आव!!! आव!! आव!!! आव!! कर दो अचो तू कुटागार्ण असड़ी ले करो यह पिताय ने क्षमा कर के नहीं जानते के ही क्या करते कि इसने औरों को बचाया अब अपने को बचाया यादि तू मसीह है तो अपने आपको बचा हां कुरूस पर से उचरा हमारे सामने भी एक आचरे कर्म करें और येशु को क्रूस पर दो चोरों के बीच लड़काया गया इस प्रकार परमेश्वर के भविश वक्ताओं द्वारा सैक्रों वर्ष पूर्व की गई भविश वानी पूरी हुई ये कपड़ा किसी मामली आदमी का नहीं मैं बताता हूँ इसका क्या करें चलो पर्चिया डाले अच्छा पर्चिया बाल के देखते हैं अब तु इसका क्या करेगा उनके सिर के ऊपर एक तख्ती लटकाई गई जिस पर लिखा था ये यहूदियों का राजा है यदि तु यहूदियों का राजा है तो बचा ले अपने आपको लिखिया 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 अच्छा चलो पिर उब है क्यो जजा एम रेडिया अे हन्रोगा कर लो बाजया थेरा से प्रショ cliff क्यों तू तो मसी है ना फिर हमें और अपने आपको बचा ले क्या तुम परमेश्वर से नहीं ड़ते उनको वही सजा मिल रही है जो हमें मिली और इनका तु कोई अपराद नहीं है मुझे याद रखना येशु जी जब आप अपने राज्य में आएंगे मैं मुशन देता हूँ कि तुम आज ही स्वर्ग में हो गई मेरे साथ दो पहर हो जुकी थी और तीन घंटे तक सारे देश में अंधकार छाया रहा पहर है और मंदिर का पर्दा उपर से लेकर नीचे तक खट गया ए पिता आपके हाथों में सैनिकों के सूबेदार ने ये देख कर परमेश्वर की बढाई करते हुए कहा परमेश्वर की महिमा हो निश्चे ही ये एक धर्मी मनुश्य थे धर्मिक सभा के एक नेक सतस्य अर्मतिया के यूसुफ ने जो इस कारे से सहमत नहीं था जाकर पिलातुस से अनुमतिली के प्रभू येश्व की लोथ को विश्च्राम के दिन से पहले ही कबर में रखा जा सके झाल झाल कि शमा कीजिये हम प्रभु की लोद के पीछे पीछे आ रहे थे आप सभी आ सकते हैं मगर चले विश्राम दिन शुरू होने वाला है कि विए अड़िए कि विए बेगर दुदी के विए आ एफ आ लेगा का लोगा कि बाहे हैं रविवार की सुबह दड़के ही स्त्रियां सुगंधित वस्तुएं तयार करके गबर पर आई उन्होंने गबर से पथर को लुड़का हुआ पाया और जब वे अंदर गई तो प्रभु येशु की लोद वहां नहीं थी तुम जिवित को मरे हों में क्यों ढूंदती हो वे यहां नहीं है पर जी उठे है तुम्हें याद है कि गलील में उन्होंने क्या कहा था वे पापियों क्या हाथ पकड़वाए जाएंगे खुरूस पचरहाए जाएंगे और तीसरे दिम जी उठेंगे सुनो कपरे का पथर लुड़का हुआ था हम अंदर गए पर हमारे प्रभु का शव वहां नहीं है क्या प्रभु का शव नहीं है और दो मनुश्य हमें दिखे स्वर्प दूद चमकते सूर्य समान और हमसे यह कहा तुम जीवित को मृतकों में क्यूं ढूंटती हो यह सच है विश्वास कीजिए विश्वास कीजिए हमने उनको देखा आप भी जाकर देखे कपर खाली है प्रभु वहां नहीं है बट्रस आप मारव इश्वास कर देखे हां प्रभु येशु दो शिश्यों पर प्रकट हुए और वे उत्साह भरे अपने साथियों के पास गए प्रभु सच में जी उठे हैं वे पत्रस को दिखाई दिये हम जिब रास्ते में थे उन्हें नहीं पैचान सके पर रोटी तोड़ने पर ही हम ने उन्हें पैचाना इम माउस में वे वहां कैसे पहुच गए कि तुम्हें शानती मिले तुम क्यों इतनी चिंतित हो तुम्हारे मन में शंका क्यों उठ रही है देखो मेरे हाथ और मेरे पाउं और जान लो कि यह मैं ही हूँ मुझे छूओ तो पहचान लोगे क्योंकि आत्मा के हड़ी और मास नहीं होता जैसा मुझ में देखते हूँ मैं यही बाते तो करता था जब तुम्हारे साथ था कि मेरे विश्य में मूसा की व्यवस्था भविश्वक्ता के लेखों और भजन संहिता में लिखा सब पूरा होना था यही तो लिखा है कि मसीह को दुख उठाना और तीसरे दिन मृतकों में से जी उठना है उनके नाम से पश्चाताप और पापक्षमा का संदेश येरुशलम से लेकर सारे संसार में प्रचारित किया जाएगा तुम इन सब बातों के साक्षी हो और मैं स्वयम अपने पिता का वचन तुम्हारे लिए पूरा करूँगा स्वर्ग से सामर्थे पाने तक येरुशलम में ही प्रतीक्षा करते रहना परमेश्वर तुमारी रक्षा करें और आशीष्टे स्वर्ग और प्रित्वी का सारा अधिकार मुझे दिया गया है इसलिए जाकर सब जातियों कि लोगों को शिष्य बनाओ और उन्हें पिता पुत्र और पवित्रात्मा के दाम से बब्तिस्मा दो और उन्हें सब बातें जो मैंने तुम्हें आज्या दी हैं मानना सिखा और देखो मैं जगत के अंत तक सबीव तुम्हें साथ हजारों साल पहले पवित्र शास्त्र में भविश्य वक्ताओं ने लिखा कि परमेश्वर पापियों को बचाने और अपने साथ मेल मिलाप करने के लिए मसीह को भेजेंगे येश्व का जीवन स्पस्ट रीती से ये बताता है कि वो वही उद्धार करता है जिन्हें भेजने के लिए परमेश्वर ने वचन दिया भविश्य वक्ता यशाया ने कहा कि एक कुमारी गर्भवती होंगी और एक पुत्र को उत्पन्न करेंगी और ऐसा ही हुआ भी परमेश्वर के सामर्थ्य से मर्यम जो एक कुमारी थी गर्भवती हुई और उन्होंने ईश्व को जन्म दिया जैसा शास्त्रवचन में लिखा है उनका अद्भुत रीती से जन्म लेना परमेश्वर की ओर से ये चिन्न है कि वो बालक जो जन्मा है मसी है जिसे परमेश्वर अपना पुत्र कहते हैं जब लोगोंने ईश्व को देखा तो उन्होंने उनमें परमेश्वर के चरित्र और सामर्थय को देखा उन्होंने लोगों को चंगाई दी और उनके पापों को क्षमा किया उन्होंने लोगों से वादा किया कि उन्हें अनंत राज्य में स्थान मिलेगा ईश्व ने अपन अपने प्राण देने की भी समर्थ्य हैं और साथ ही उसे वापस लेने की भी उनका जीवन बिलकुल ऐसा था जैसा भविश्य वक्ताओं ने मसी के विशह में लिखा था इस बात का पक्का प्रमान कि परमेश्वर का वचन पूनत पवित्र सत्य और कभी ना बदलने वाला है येश्व ही परमेश्वर का वचन है परमेश्वर येश्व के द्वारा अपने आपको लोगों पर प्रकट करते हैं येश्व हमें परिपून जीवन देने आए आदि में परमेश्वर ने आदम और हव्वा की रचना की थी ताकि वे उनकी उपस्थिती में आनंद से रह सक लेकिन उन्होंने परमेश्वर पर अविश्वास किया और उनकी आग्या को नहीं माना उस लज्जा जनक कार्य ने उन्हें परमेश्वर से दूर कर दिया पवित्र शास्त्र में लिखा है कि सभी मनुश्यों ने पाप किया है और पाप का परिणाम मृत्यु है जो लोग पाप करते हैं वो परमेश्वर के साथ संगती नहीं कर सकते जिस प्रकार परमेश्वर ने एक मेंढ़ा अबराहम के पुत्र की जगे मरने के लिए उपलब्द कराया इसी प्रकार परमेश्वर ने यीशु को आदम के वंचचों की जगे मरने के लिए भेजा उन्होंने ये इसलिए किया कि जो कोई भी यीशु पर विश्वास करते हैं वो उनकी उपस्थिती में आ सकते हैं इसलिए जो यीशु के पीछे चलते हैं वे पाप के दंड से छोटकारा पाकर सदैव परमेश्वर के साथ रहेंगे जब यीशु मुर्दों में से जी उठे तो उन्होंने अपने चेलों से कहा हर राश्ट्र में मेरे नाम से लोगों में ये प्रचार किया जाएगा कि परमेश्वर उनके अपराद शमा करते हैं जो अपने पापों को छोड़ कर उनकी ओर फिरेंगे यीशु ने ये भी कहा कि परमेश्वर पवित्रा आत्मा को भेजेंगे कि वे उनके चेलों के साथ रहें और उन्हें सामर्थ्य दें कि वे परमेश्वर के मार्ग पर चल सकें जब एक पापिन स्त्री ने अपने पापों से मन फिराया और यीशु के पीछे चलना शुरू किया तब यीशु ने उससे कहा तेरे पाप शमा हुए तेरे विश्वास ने तुझे बचा लिया यीशु ने कहा जब लोग पून सच्चाई से परमेश्वर से प्रेम करते हैं तो उसका प्रमान है कि परमेश्वर ने उनके अपराद क्षमा किये जो यीशु के शिश्य बनने का निरने लेते हैं वे यीशु के साथ अपने संबंद की शुरुवात इन शब्दों के इस्तिमाल से कर सकते हैं पिता परमेश्वर आप धर्मी है मैं धन्यवाद करता हूँ कि आप मुझसे प्रेम करते हैं मुझे इस बात का पच्चतावा है कि मैंने आपकी आज्याओं को नहीं माना और आपके विरुद्ध पाप किया मैं धन्यवाद देता हूँ कि आपने यीशु को मेरी जगे कुरूस पर मरने के लिए भेजा और वो तीसरे दिन जी उठे मैं धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने मेरे पापों का दंड सहा मैं आपके मार्क पर चलना चाहता हूँ और यीशु को अपने उध्धार करता और प्रभु के रूप में ग्रहन करना चाहता हूँ मैं धन्यवाद देता हूँ कि आपने मेरे पापों को क्षमा किया और हमेशा के लिए अपने साथ अपने राज्य में रहने के लिए द्वार खोल दिये मैं विनंति करता हूँ कि अपना पवित्रा आत्मा मुझे दे ताकि वो मेरे साथ रहे और मुझे आपका मार्ग दिखाए वो मुझे सामर्थ्य दे ताकि मैं अपने पूरे मन से आपसे प्रेम रख सकूँ ताकि मैं ऐसा जीवन जीऊं जो आपको पसंद हो और इस दुनिया में हर जगे लोग आपकी स्तुति करें आमीन येशु ने अपने शिश्यों के बारे में कहा मेरी भेडे मेरा शब्द सुनती हैं और मैं उन्हें जानता हूँ और वो मेरे पीछे चलती हैं येशु के शिश्य आपस में मिलते हैं वो हर रोज उनसे बातें करते हैं उनके वचन को पढ़ते हैं वो हमेशा उनकी शिक्षाओं को मानते हैं, अनुसरन करते हैं, येशु उनके मार्ग दर्शक हैं और परमेश्वर का आत्मा जो उनके हृदे में रहता है, उन्हें सामर्थ्य प्रदान करता है। हमेशा उसे याद रखें जो येशु ने उनके स्वर्ग पर उठाये जाते समय कहा, परमेश्वर ने मुझे समस्त स्वर्ग और प्रित्वी का अधिकार दिया है। विश्वास रखें कि मैं हमेशा तुम्हारे साथ इस जगत के अंत तक हूँ।